Hello friends, welcome back to my channel step by step gardening. Friends देखिए, मेरा Haldikumkum का फ्लावर कितना खूबसूरत खिला हुआ है। बिग साइज़ की बंचेस बन रही है इस प्लांट में। इसे बटरफ्लाई वीड भी बोलते हैं, कई नाम से इस प्लांट को जानते हैं और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत फ्लावर्स होते हैं इसके। आप देख रहे हैं इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है येलो एंड रेड का, बहुत ही अट्रैक्टिव होता है। तो मेरे गार्डन में ये बहुत टाइम से फ्लावरिंग कर रहा है। एक्चुअली ये perennialplant है और इस बात को इस प्लांट ने प्रूव भी कर दिया है। देखिए समर में इसकी फ्लावरिंग हो रही थी, समर में एक प्लांट लेके आई थी नर्सरी से और अभी भी इस प्लांट में इस तरह से हैवी फ्लावरिंग हो रही है। तो मैंने सोचा आप लोगों से एक इसकी वीडियो शेयर कर दूँ कि अगर आप इसे पूरे साल फ्लावरिंग लेना चाहते हैं तो क्या ट्रिक लगानी है, क्या इसके Secrets हैं कि ये प्लांट विंटर स्टार्ट होने के बाद भी मेरे गार्डन में फ्लावरिंग कर रहा है। बटर वीड का प्लांट है और इसके फ्लावर्स इस तरह से नवंबर के महीने में भी फ्लावरिंग कर रहे हैं। प्लांट की ग्रोथ देखिए कितनी अच्छी ग्रीनरी भी दे रहा है, मल्टीपल ब्रांचेस बन गई हैं और फूल खिल रहे हैं, वो भी हर एक ब्रांच पे और वो बिग साइज़ के। देखिए कितने खूबसूरत फूल खिले हुए हैं। तो इसका क्या सीक्रेट है यही इस वीडियो में बताऊंगी। बिल्कुल छोटी सी ही वीडियो है ये, तो वीडियो को एंड तक देखें ताकि ये Secrets लेकर आप अपने गार्डन के बटरफ्लाई वीड प्लांट से फ्लावर्स ले सकें, वो भी पूरे साल। तो चलिए बिना किसी देरी के मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि इस प्लांट से आप पूरे साल फ्लावर कैसे ले सकते हैं। इसके फ्लावर्स खूबसूरत लगते हैं, साथ में जो इनकी बर्ड्स है ना, ये भी मुझे बहुत अट्रैक्टिव लगती है। देखिए इनके बर्ड्स बिल्कुल राउंड शेप के बन के आते हैं और बहुत ही प्यारे लगते हैं। तो देखिए मैं इस प्लांट की बहुत अच्छी केयर करती हूँ। इसकी केयर कैसे करनी है इस टॉपिक पे ऑलरेडी मेरे चैनल पे वीडियो अपलोड है, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, तो आप वहाँ पे देख पाएंगे कि इस प्लांट की केयर कैसे करनी है, इसका SoilMixture क्या है और इसकी क्या क्या नीड्स है। आज मैं सिर्फ आप लोगों को यही बताने वाली हूँ कि पूरे साल इस प्लांट से फ्लावर्स कैसे लेने हैं। ये प्लांट सिंगल ब्रांच था फ्रेंड, एक लंबी सी स्टिक थी क्योंकि ये बहुत तेज़ी से ग्रोथ करता है, इसमें मल्टीपल ब्रांचेज नहीं बनती हैं। तो मैंने क्या किया था, रेनी सीजन के बाद इस प्लांट की प्रूनिंग कर दी थी। इस वजह से मेरे प्लांट में आपको मल्टीपल ब्रांचेज दिख रही हैं और एक बुशी सा लुक बना रखा है इस बटरफ्लाई वीड के प्लांट ने। लेकिन आप कहीं और इस प्लांट को देखेंगे ना तो लंबी सी स्टिक बन जाती है और देखने में बहुत ऑड लगता है और उसमें फूल भी कम आते हैं। तो जब मल्टीपल ब्रांचेज होगी तो हर एक ब्रांच से फूल खिल के आएगा और इस तरह से आपका जो प्लांट है बहुत ब्यूटीफुल लुक देगा। तो आपको क्या करना है, अगर आप चाहते हैं कि आपके बटरफ्लाई का प्लांट बुशी बन जाए, उसमें मल्टीपल ब्रांचेज बन जाए, तो सबसे पहले आप उसकी प्रूनिंग कर दीजिए। लंबी सी जो स्टेम है उसे काट दीजिए और उसकी कटिंग करने के बाद उस कटिंग को उसी पॉट में लगा देंगे तो वो प्लांट बुशी बन जाएगा।
देखिए इसमें भी ऐसा ही था, लंबी सी एक स्टिक थी, यहाँ पर एक ब्रांच थी और दूसरी यहाँ पर थी, ये वाली। तो मैंने लंबी सी जो ब्रांच थी उसे कट किया और वापस इसी पॉट में लगा दिया। देखिए जितनी ब्रांचेस दिख रही हैं वो सारी न्यू ब्रांचेस हैं, मैंने इसकी कटिंग लगा दी थी और ईजिली, बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है। इसीलिए मैं आप लोग को बता रही हूँ कि जब आप इसकी प्रूनिंग करें तो इसी पॉट में लगा देंगे तो प्लांट बुशी बन जाएगा। और अगर आप चाहते हैं कि इसके अदर प्लांट भी आपके गार्डन में ऐड हो जाएँ तो आप इसकी कटिंग अदर पॉट में भी ग्रो करके और प्लांट तैयार कर सकते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इस तरह से आप इसको बुशी बना सकते हैं। इसकी प्रूनिंग करनी है, जैसे ही प्लांट आपको लंबा दिखता है, हाइट ज़्यादा दिखती है, तो आप उसकी प्रूनिंग कर देंगे और वो प्लांट कुछ मल्टीपल ब्रांचेज लेके आएगा। मेरा प्लांट तो बहुत ही बुशी हो गया है और मुझे बहुत प्यारा लग रहा है। कटिंग कैसी लेनी है आपको, देखिए जो थिक ब्रांच होगी वो ग्रो हो जाएगी, लेकिन जो पतली ब्रांच होगी वो ग्रो नहीं होगी। तो ये दिखाने के लिए मैंने आपको छोड़ा हुआ था, अदरवाइज़ मैंने इसे निकाल दिया होता। तो इसकी थिक ब्रांचेज को आप लोग ग्रो कर सकते हैं, जो बहुत पतली सी ब्रांचेज हैं उन्हें हटा दीजिए। तो ये हो गया इसको बुशी बनाने का ट्रिक। इसमें फ्लावर विंटर में भी कैसे खिल रहे हैं, नवंबर का महीना है और अब दिसंबर में भी खिलेगा, क्योंकि देखिए कुछ ब्रांचेज में अभी फ्लावरिंग स्टार्ट हो रही है, तो ये दिसंबर में भी फ्लावरिंग करेगा। देखिए कितने सारे बर्ड्स बन के आ रहे हैं, यहाँ भी बर्ड्स बन रहे हैं, ये भी है। और देखिए कुछ ब्रांचेज में तो अभी बर्ड्स स्टार्ट ही हो रही हैं, मतलब ये पूरे साल मेरे गार्डन में फ्लावरिंग करने वाला है। तो कैसे इससे फ्लावर लेना है ये मैं आप लोग को बता देती हूँ। देखिए अगर आपके प्लांट की ग्रोथ रुक गई है, प्रॉपर ग्रोथ नहीं हो रही है, तो पहले क्या करना है, आपको सॉइल की गुड़ाई करनी है, उसमें अच्छा सा Compost ऐड करना है और उसमें Waterning करनी है ताकि वो अच्छे से ग्रोथ करे। जब आप उसमें Compost ऐड कर देंगे तो उसमें ग्रोथ होगी। फिर उसमें फ्लावर कैसे आएंगे, फ्लावर के लिए आपको प्लांट में लिक्विड फर्टिलाइज़र ऐड करना पड़ेगा। अगर आप प्लांट में लिक्विड फर्टिलाइज़र ऐड करते रहेंगे तो आपके प्लांट में पूरे साल इस तरह से खूबसूरत फ्लावर्स खिल के आते रहेंगे फ्रेंड, और आपका गार्डन ब्यूटीफुल लुक देता रहेगा, जैसे मेरे गार्डन में फूल खिल रहे हैं। तो क्या करेंगे, हर 15 से 20 दिन की गैप पे आप पूरे साल इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र ऐड करते रहिए और इस प्लांट से फ्लावर्स लेते रहिए। कितना ईजी तरीका है बटरफ्लाई वीड से फ्लावर्स लेने का। तो इस तरह से आप इस प्लांट से फ्लावर्स ले सकते हैं। कौन सा फर्टिलाइज़र यूज़ करना है, प्लांट की ग्रोथ के लिए आप Compost कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन लिक्विड फर्टिलाइज़र कौन सा यूज़ करना है, मैं यूज़ करती हूँ बनाना पील, ऑरेंज पील और अनियन पील का फर्टिलाइज़र। वेस्ट चीज़ों से ये फर्टिलाइज़र बनता है और बहुत बेनिफिशियल होता है। यही लिक्विड फर्टिलाइज़र यूज़ करके मैं अपने गार्डन के सभी प्लांट से ढेरों फ्लावर्स लेती रहती हूँ। और आपने देखा है मेरे जो प्लांट है कुछ ऑफ सीजन में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते रहते हैं। अभी मैंने कुछ अलमांडा के पोस्ट डाले थे अपने चैनल पे, तो फ्रेंड ने कमेंट करके बोला कि आपके अलमांडा में फ्लावरिंग कैसे हो रही है। फ्रेंड मेरे अलमांडा में बहुत हैवी फ्लावरिंग हो रही है। एक न्यू प्लांट ऐड किया था येलो कलर का अलमांडा, उसमें बहुत हैवी बर्ड्स बन के आए हैं। तो मेरे गार्डन के सभी प्लांट बहुत अच्छे फ्लावरिंग करते रहते हैं, इसीलिए मैं बार बार इनकी वीडियो आप लोगों से शेयर करती रहती हूँ कि आप भी ये ट्रिक्स अपनाकर अपने गार्डन के प्लांट से फ्लावर्स ले सकते हैं। तो इस तरह से आपको प्लांट की ग्रोथ के लिए Compost ऐड करना है और उससे फ्लावर्स लेने के लिए लिक्विड फर्टिलाइज़र ऐड करना है। एक और चीज़ बहुत ज़रूरी होती है फ्रेंड, जिसके बिना आपके प्लांट में फ्लावर्स नहीं आएंगे। Sunlight का बहुत अहम रोल होता है इस प्लांट में। अगर आप इसी प्लांट को प्रॉपर Sunlight नहीं देंगे ना तो ये प्लांट फ्लावरिंग नहीं करने वाला। आप चाहे कितना भी Compost और फर्टिलाइज़र ऐड कर लें, अगर आपने इस प्लांट को लो लाइट में रख दिया तो इसकी ग्रोथ होगी बहुत तेज़ी से, ये लंबा हो जाएगा, ग्रोथ हो जाएगी, लेकिन ना तो इसमें बर्ड्स बनेंगे ना ही फ्लावर्स आएंगे। तो इसे फुल डे की Sunlight में रखना है। मैंने इस प्लांट को फुल डे की Sunlight में रखा है, इसलिए ये प्रॉपर ग्रोथ कर रहा है और हर एक ब्रांच से फूल खिल रहे हैं। एक भी ब्रांच ऐसा आपको नहीं दिखेगा जिसमें फूल खिल के ना आ रहे हों। तो ये सीक्रेट है मेरे गार्डन में जो बटरफ्लाई वीड का प्लांट है उससे फ्लावर्स लेने का। तो बस आपको यही करना है, प्लांट की ग्रोथ के लिए टाइम टाइम से Compost ऐड करना है। Compost आप 1 से 2 महीने 3 महीने के गैप पे दे देंगे, लेकिन लिक्विड फर्टिलाइज़र आपको 15-20 दिन के गैप पे ऐड करते रहना है, ताकि प्लांट में इस तरह से हैवी बंचेस बन के आते रहें और खूबसूरत से फूल आपके गार्डन में खिलते रहें। तो ये सीक्रेट्स है friend, liquid fertiliser, limited watering और फुल डे की Sunlight. अगर आप इन चीज़ों को फॉलो करते हैं तो आपके गार्डन में बटरफ्लाई वीड या Haldikumkum का जो प्लांट है ना, खूबसूरत से फ्लावर्स खिलते ही रहेंगे इस प्लांट में, वो भी पूरे साल। तो है ना कितना इजी तरीका इस प्लांट से फ्लावर्स लेने का। तो मुझे यकीन है ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आएगी, ये जो ट्रिक्स बताए मैंने इस प्लांट से फ्लावर लेने का वो पसंद आएगा और आप उससे फॉलो भी करेंगे और इस वीडियो को अपने दोस्तों से शेयर भी करेंगे ताकि वो भी इस ट्रिक को अपना के अपने गार्डन के बटरफ्लाई वीड प्लांट से ढेर सारे फूल ले सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को SUBSCRIBE करके मुझसे जुड़े रहिए। बेल बटन भी प्रेस कर दे ताकि मेरी आने वाली वीडियो ईजिली आप तक पहुंच सके और आप उसे देखकर अपने गार्डन के प्लांट की केयर भी कर सके और उसे ढेर सारे फ्लावर्स ले सके। जल्दी ही किसी नए टॉपिक पे आप लोगों से फिर मुलाकात करूंगी। तब तक अपना और अपने गार्डन के सभी प्लांट का ख्याल रखिए। Bye friends, happy gardening.